नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news और आपके साथ मैं हूँ दीपक शर्मा। केंद्र की सरकार वक्फ की व्यवस्था में बदलाव को लेकर प्रयासरत है। बोर्ड पर जमीन से संबंधित व्यवस्था में गड़बड़ी के मद्देनजर सरकारी हस्तक्षेप से सुधार का दबाव भी है, जिसका विपक्ष जोर शोर से विरोध भी कर रहा। लेकिन इस बीच बिहार सरकार ने वक्फ की जमीन के सदुपयोग का अनूठा सुझाव दिया है। सरकार ने वक्फ से जमीन की मांग की है और बदले में आवासीय विद्यालय या कहें तो madarsa की सौगात उस जमीन पर दिया जाएगा। ऐसे में कई सवाल खड़े हो रहे हैं और कुछ सवाल तो हम पूछेंगे कि क्या ये सेक्युलर सरकार का स्वभाव है जो धार्मिक आधार पर काम करे? क्या ये सरकार द्वारा एक खास समुदाय के संतुष्टिकरण का प्रयास कहा जाए या सहयोगियों के वक्फ को लेकर उठाए गए कदम से कहीं वो खुद न कुचल जाएं, इससे बचने का प्रयास कहा जाए? सवाल कई हैं और सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में कुछ मेहमान मौजूद हैं, उनसे आपका परिचय करा दें। हमारे साथ आरजू खान जी हैं आरजेडी की ओर से पार्टी का पक्ष रखने के लिए, जेडीयू की ओर से पार्टी का पक्ष रखने के लिए हेमराज राम जी हैं और जेडीयू की ओर से पार्टी का पक्ष हेमराज राम जी रखेंगे और bjp की ओर से प्रेम रंजन पटेल जी पार्टी का पक्ष रखेंगे। आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो हेमराज जी, इस व्यवस्था के बारे में हम समझना चाहेंगे, सरकार की मंशा क्या है? क्या सरकार के पास अपनी जमीन की कमी हो गई है कि वो वक्फ से जमीन की मांग कर रहा?
देखिए, बिहार सरकार ये हमेशा से प्रयासरत है कि बिहार के अंदर सभी संप्रदाय, सभी वर्ग के लोगों के लिए न्याय के साथ विकास करती है। और जो आज waqf board के से जमीन की मांग और अल्पसंख्यकों के लिए नए मदरस-, मदरसे का निर्माण करने की योजना, ये निश्चित रूप से नीतीश कुमार जी का एक अच्छा और ऊंच सोच है, जो चाहते हैं कि अल्पसंख्यकों के गरीब बच्चे, यतीम बच्चे, जो कमजोर वर्ग के बच्चे, उनको भी शिक्षा के रूप में शिक्षा जो है उनको अच्छी मिले, तालीम अच्छी मिले, और उसके लिए जो है नए madarsa खोलने का सरकार ने फैसला किया है। और इसके लिए ज़मीन की भी उपलब्धता होनी चाहिए, तो उस ज़मीन के लिए भी waqf board से आग्रह कर रही है कि आप हमें ज़मीन उपलब्ध कराइए, और वो उपलब्ध जहाँ तक हो सकता है होगा, बाकी निजी ज़मीनों पर भी जो है, अ, madarsa बोर्ड का निर्माण किया, madarsa का निर्माण किया जाएगा। तो सरकार का मकसद है कि जो गरीब बच्चे, यतीम बच्चे, कमज़ोर वर्ग के बच्चे जो शिक्षा से बाहर हैं या उनको शिक्षा स्तर पर जो है कठिनाई हो रही है, तो उनको शिक्षा के क्षेत्र में दुरुस्त करने के लिए सरकार की ये योजना है और सरकार इसको करने जा रही है।
तो फिर सरकारी स्कूल कम थे क्या हेमराज जी?
देखिए, सब कुछ के बावजूद अब जैसे अनुसूचित सरकारी स्कूल के अलावे अब, अब अनुसूचित जातियों के लिए भी जो है आवासीय विद्यालय है। तो सरकार अब अल्पसंख्यकों के लिए भी मदरसों का निर्माण करने जा रही है और पहले से madarsa चल रहा है।
हम्म
तो सरकार ने तो अपने कार्यकाल में ये इस वर्ग के बच्चों के लिए, उसको अच्छी तालीम देने के लिए, अच्छी शिक्षा देने के लिए पूर्व में भी तालीमी मरकज चलाया था और तालीमी मरकज में जो लड़के काम कर रहे थे, जो युवा काम कर रहे हैं, उनको बाईस हजार रुपये प्रति माह मानदेय देने का भी काम कर रही है।
हम्म।
और तालीमी मरकज का जो प्रयास रहा उसमें काफ़ी शिक्षा स्तर पर सुधार हुआ है, शिक्षा स्तर पर काफ़ी उपलब्धि मिली है और इसको लेकर के इस चीज़ को और आगे बढ़ाना चाहती है सरकार और इसी को लेकर के मदरसों का नए इक्कीस मदरसों का निर्माण की बात सरकार कर रही है।
चलिए ठीक है, तो एक और सवाल खड़ा होता है लेकिन वो उसके लिए हम बाद में आएंगे। पहले एक बार हम प्रेम रंजन जी से ये जान लेते हैं कि प्रेम रंजन जी, केंद्र सरकार वक्फ को लेकर के बड़े बदलाव की गुंजाइश देख रही है। फिलहाल उस संशोधन प्रस्ताव को जेपीसी को सौंप दिया गया है, लेकिन क्या लगता नहीं है कि सहयोगी जो आपके राज्य में है जेडीयू, उन्हें थोड़ा इंतजार करना चाहिए था, एक व्यवस्था बहाल हो जाती उसके बाद कुछ निर्णय लेते?
देखिए, सबसे पहले तो आप जाइए कि वक्फ के पास इतनी बड़ी संपत्ति है, इतने जमीन है और जिसका उपयोग होना चाहिए था समाज के हित में, जिन लोगों के लिए सही तरीके से कुछ लोग उस पर कुंडली मार कर करके बैठे हुए हैं, जिसका सदुपयोग नहीं हो पा रहा है।
जी। हम्म।
साढ़े नौ लाख एकड़ जमीन आप अगर कहेंगे ये waqf board के पास है, और लगभग जो है से अगर रेलवे की बात करें जो बहुत बड़ी जो है से संस्था है भारत सरकार की, डिफेंस है जो पूरे देश की सुरक्षा करता है, लगभग उसके बराबर में यह संपत्ति है, उतनी जमीन अगर जो है से आप तुलना करेंगे तो, तो इतनी बड़ी संपत्ति वक्फ का और जिसका कोई उपयोग नहीं किसी प्रकार का, कुछ चंद लोग जो है से उस waqf board के संपत्तियों पर कब्जा करना।
जी। हम्म।
और सबसे बड़ी बात है कि अगर कोई हम में और आप में विवाद होता है, दो व्यक्तियों में झगड़ा जमीन का चल रहा है, एक व्यक्ति जाकर के waqf board के को अगर दान दे देगा तो वो संपत्ति waqf board का हो जाएगा, जिसकी कोई सुनवाई जो है से न्यायालय में भी नहीं होगा, उसका ट्रिब्यूनल होता है और वो केवल ट्रिब्यूनल में ही जा सकता है, और वो जो है से एक तरफा फैसला वक्फ के पक्ष में ही करने का काम करता है।
हम्म।
तो इसलिए जो है से सरकार ने इस प्रकार का उस पर नियंत्रण करने का और उसकी संपत्तियों को सदुपयोग कराने के लिए सरकारी जमीन पर भी बहुत सारे waqf board के लोग जो है से उसको कब्जा किए हुए हैं और जिसका निर्धारण नहीं होता है।
जी।
मैंने कहा कि जो ऐसे कोई जिला जिला के न्यायालय में या जिला जो प्रशासन होता है वो भी उस संपत्ति का निर्धारण नहीं कर सकता है कि यह जिला का है, सरकारी संपत्ति है या किसी अन्य व्यक्ति का है, जिस पर जो ऐसे waqf board अगर संपत्ति पर लगा दिया, बोर्ड लगा दिया, तो वो संपत्ति waqf board की हो गई।
हम्म।
तो इसलिए इतनी बड़ी संपत्ति का जो है उपयोग देश के अंदर में नहीं हो रहा है। खास कर कर करके मैं कहूंगा कि जिनके लिए अगर अल्पसंख्यक समुदाय के लोग हैं तो उनके लिए भी उनके बच्चों के शिक्षा के लिए या अन्य कोई ऐसे बेहतर काम के लिए उसका उपयोग होना चाहिए, वो उपयोग नहीं हो रहा है।
हम्म।
इसलिए जो है से सरकार ने इस प्रकार के जो है से बिल लाने का काम किया है, जो ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के अंदर में गया है और उसके रिपोर्ट आने के बाद वो संशोधन बिल फिर पार्लियामेंट के अंदर में उसको पारित कराने का काम किया जाएगा।
बिल्कुल, लेकिन जी राज्य सरकार सहयोगी आपके।
लेकिन अगर जो है से बिहार की सरकार waqf board से कह रही है, अगर जो है स्कूलों के लिए, मदरसों के लिए जमीन देने का, तो इसमें अच्छी बात है कि सरकार की सोच बेहतर है कि जिनके लिए वो संपत्ति है, जिनके लिए वो waqf board है, और उनके सदुपयोग के लिए अगर उन संपत्तियों का अगर उपयोग किया जाए तो इससे बेहतर और क्या हो सकता है।
हम्म। हम्म हम्म। प्रेम रंजन जी, ऐसे में एक संदेह यह है कि फिर वो संपत्ति सरकारी होगी या फिर वक्फ का दावा हो जाएगा उस संपत्ति पर, चूंकि जमीन उसकी है और वक्फ की जमीन पर कोई और दावेदार अभी, क्योंकि कानून में संशोधन नहीं हुआ है तो और नहीं होगा कोई।
देखिए, ये waqf board की जो संपत्ति है कोई व्यक्तिगत व्यक्ति की संपत्ति नहीं है।
हम्म।
हमारे यहाँ भी जो है धार्मिक न्यास परिषद है, बहुत सारे धार्मिक स्थल हैं, मठ है, मंदिर है, ऐसे स्थान जहां पूरी समिति बनती है धार्मिक न्यास परिषद के, उसके ऑडिटिंग का व्यवस्था है, उसके आमदनी का पूरा जानकारी होता है और उसका उपयोग पूरा जो है से होता है समाज के हित में कि कोई एक व्यक्ति उसका उपयोग नहीं कर सके, उन संपत्तियों को कोई अपनी थाती ना बना करके रखे।
हम्म।
तो उसी तरह waqf board की जो संपत्ति है उस संपत्ति का जो है से सबके लिए हित के लिए काम होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अगर सरकार उसका उपयोग करना चाहती है तो सरकार को कोई हर्ज नहीं होना चाहिए, waqf board के लोगों को भी नहीं होना चाहिए, और समाज के हित में वो बेहतर काम होगा कि उस समाज के व्यक्तियों का जो है से अगर उत्थान होता है, विकास होता है waqf board के माध्यम से, तो इससे बेहतर क्या हो सकता है।
जी। चलिए, अच्छी बात है। आरजू जी की प्रतिक्रिया ले लेते हैं। आरजू जी, सरकार के इस पहल को किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले तो ये जो फैसला लिया गया है ये तो पहले लागू नहीं होने वाला है।
हम्म।
मैं आपको बता दूं कि waqf board की जमीन के लिए प्रयासरत है नीतीश कुमार जी और एनडीए सहयोगी।
हम्म। नहीं नहीं, वो कोई दबाव नहीं बना रहे, वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप दे दीजिएगा तो हम आवासीय विद्यालय बना देंगे या madarsa बना देंगे।
इन्होंने लल्लन रिक्वेस्ट कर रहे हैं। ये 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 जो है ना एक छोटा सा पॉलिटिकल गेम है, मैं आपको अब समझाना चाहता हूं।
हम्म।
जिस तरीके से लल्लन सिंह जी ने मुसलमानों के, प्रदेश के अल्पसंख्यकों के खिलाफ जहर उगलने का काम किया था संसद के पटल पे, अब उस पाप को धोने के लिए ये लोग आए हैं। और इन लोगों ने ये बताया, जनता दल यूनाइटेड ने, जहां तक बात रही भारतीय जनता पार्टी की, तो वो हमेशा से प्रदेश के अल्पसंख्यकों के और प्रदेश के अल्पसंख्यकों के खिलाफ रहे हैं। ये मैं नहीं कहता, ये ऑन रिकॉर्ड है, ये सब कोई जानता है, पूरी दुनिया जानती है। और उसके बाद मैं आपको बता दूं कि ये जो लल्लन सिंह के जो पाप को धोने का काम किया जा रहा है और वक्फ के बारे में ये जो बोल रहे थे ना, और इससे ये भी क्लियर होता है, मैं थोड़ा सा संक्षेप में जाना चाहता हूं आपके पास।
तीन तलाक का मामला हुआ, जनता दल यूनाइटेड क्या करती थी? जनता दल यूनाइटेड यह दिखाती थी पूरे प्रदेश में कि हम तीन तलाक के विरोध में हैं, लेकिन जब इलेक्शन का वक्त आता है, वोटिंग की बात आती है संसद के पटल पे, तो जनता दल यूनाइटेड वॉकआउट करके निकल जाती है और एक तरीके से उसने भारतीय जनता पार्टी के हाथों को मजबूत करती है। यह इनका चाल, चरित्र और चेहरा। इसी तरह ये एनआरसी पे भी करते हैं और आज waqf board पे भी करते हैं। इनकी मानसिकता ये दर्शाती है। और नीतीश कुमार ने अपने आप को साबित कर दिया कि उनका डीएनए भाजपाई डीएनए है। इसलिए ये तीनों चीजों पे ये अल्पसंख्यकों के खिलाफ रहे। और दूसरी बात थोड़े से सुन लीजिए, दूसरी बात ये, भारतीय जनता पार्टी ये जो बता रहे थे ना कि सेना के पास इतनी जमीनें, रेल के पास इतनी जमीनें, वक्फ के पास इतनी जमीनें, तो सबसे पहले इनको यह जानना चाहिए वक्फ का मतलब दान होता है।
आ रहे हैं हेमराज जी।
लेकिन जैसे ही उर्दू नाम आता है जनता दल यूनाइटेड और भारतीय जनता दल के नेताओं के पेट में दर्द शुरू हो जाता है। आप दान की जमीनों पे, और सबसे बड़ी चीज आपकी दान की जमीनें आपकी कैसी हो सकती हैं, वो waqf board के ना, नाम पे है। और देश में, दुनिया में कितनी ही ऐसी ट्रस्ट है जिसके अंदर लोग अपना दान पुण्य करते हैं और अपनी जमीनें दे देते हैं, उनका खुद का अधिकार नहीं रह जाता।
नहीं नहीं आरजू जी, इससे उन्हें भी कोई एतराज नहीं है। प्रेम रंजन जी बस ये कह रहे हैं कि दान की हुई जमीनों का सदुपयोग हो, उसमें कुछ लोग कुंडली मारकर बैठे हुए हैं।
दीपक जी, दीपक जी, मैं सदुपयोग के बारे में भी मैं बता रहा हूं, इनको कम जानकारी है, इनके जानकारी का अभाव है।
जी।
स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट को वक्फ बोर्ड, सुन लीजिए,
मैं मैं मुझे मुझे इस पर आपत्ति है।
बिल्कुल।
सुनिए दीपक जी, मुझे
सुन लीजिए, सुन लीजिए,
जी बोलिए, किस
इस पर आपत्ति है।
सुन लीजिए, इसके बाद आपत्ति
चीज पर?
जानकारी केवल आप ही के पास सब जानकारी नहीं है।
दर्ज करा लीजिएगा, आपत्ति दर्ज करा लीजिएगा।
ये ये ये, मैं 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 इसलिए कि आप ही के पास, आप पहले
अच्छा श्रोता वही होता है, अच्छा वक्ता वही होता है जो अच्छा श्रोता होता है।
नहीं नहीं बिल्कुल
दूसरे की जानकारी को चुनौती
सुन लीजिए, सुन
आरजू जी ठीक
नहीं दें,
लीजिए सर,
है।
दूसरे की जानकारी को आप चुनौती नहीं दें।
नहीं नहीं आरजू जी ठीक है, वो आपत्ति कर रहे हैं कि आप ये ना बताएं कि उन्हें कितनी जानकारी है, आप अपनी बात रखें।
ये जो है से आपकी जितनी जानकारी मैं मानता हूं कि आप जो है से उस समुदाय से हैं, आपके पास ज्यादा जानकारी होगा, लेकिन क्या waqf board को जो है से इसीलिए रखा गया था कुछ लोगों को थाती बनाने के लिए, कुछ लोगों को कब्जा करने के लिए उस संपत्ति पर जिसका कोई जो है से नहीं पहचान हो सके, कोई नहीं जान सके कि उसके आमदनियों का क्या होता है।
सुन लीजिए। नहीं, आप, आप जमीन हड़पिएगा, waqf board की जमीन हड़पिएगा अपने दोस्तों के लिए। जैसे रेलवे को अंबानी अडानी को दे दिया गया, जैसे सेना की जमीन को अंबानी अडानी को दे दिया गया, वैसे waqf board की जमीन हड़पिएगा आप।
ये नहीं हो सकता है, ये नहीं हो सकता है। इस देश के अंदर में वो जमीन है, वो संपत्ति है, और वो संपत्ति देश की संपत्ति है।
आप waqf board की जमीन हड़पिएगा, बताइए ना, आप waqf board की जमीन हड़पिएगा। अरे आप अपने दोस्तों को फायदा देने के लिए ये कर रहे हैं, आप अपने दोस्तों
कोई भी बोर्ड होगा, कोई भी संस्था होगा, वो
चलिए इस तरह के
को फायदा देने
देश का
आरोपों से
के लिए ये काम कर
होगा और
हम बचे तो बेहतर होगा।
रहे हैं।
देश के हित में उसका काम
आपने देश की
ठीक है,
लिया जाएगा।
सेना की जमीन में अंबानी को दिया, आपने एयरपोर्ट
कोई जो है कोई भी होगा, वो अगर
नहीं नहीं
अडानी को दिए, आपने रेलवे अंबानी अडानी को दिया, अब वक्फ बोर्ड की जमीन में आप उसको लाना चाहते हैं, आप उसको waqf board की जमीन में लाना चाहते हैं।
जरूरत पड़ेगी भारत की सरकार को, बिहार की सरकार को, जो भी संपत्ति का, उन संपत्तियों को लेने का अधिकार उसके पास होता है और है।
सुन लीजिए, सुन लीजिए, आगे की बात सुन लीजिए, सुन लीजिए।
चलिए हम रुकेंगे। नहीं नहीं आरजू जी, आरजू जी समय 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 ब्रेक का हो चला है।
एक मिनट, एक छोटा सा कमेंट।
कौन किसकी जमीन छीनना चाहता है ये देखने वाली बात होगी। और फिलहाल जब सबको मिल बैठ कर तय करना है, चूंकि जेपीसी के पास है ये वक्फ में संशोधन से संबंधित विधेयक है, तो सब मिल बैठ कर तय करेंगे। और उस समाज के प्रतिनिधि भी हैं उस क्षेत्र में जहां बहुलता उनकी है, उनके प्रतिनिधि भी हैं। और जो खुद से ये दावा करते हैं कि वो उस समाज के रहनुमा हैं, उस समाज के कर्ता धर्ता हैं, उस समाज की आवाज हैं, वो भी उस जेपीसी में मौजूद होंगे, तो सबको मिल बैठकर फैसला लेना होगा। परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अगर वो वाकई उस समाज के रहनुमा हैं तो उनकी हकमारी होने वो नहीं देंगे उस टेबल पर। पहले तो प्रेम रंजन जी से जान लेते हैं क्या ये साजिश है, और प्रेम रंजन जी पिछले सवाल का भी आपने स्पष्ट उत्तर नहीं दिया कि क्या जब केंद्र में सरकार इस दिशा में कुछ ठोस करने के लिए प्रयासरत है तो राज्य में आपके सहयोगियों को थोड़ा और इंतजार नहीं करना चाहिए था।
देखिए, सबसे पहले तो ये waqf board इस देश के अंदर में है और बहुत सारी संस्थाएं हैं, बहुत सारे ट्रस्ट हैं और जो भी संपत्ति है वो देश की संपत्ति है।
जी।
उस संपत्ति को अगर केंद्र की सरकार को या राज्य की सरकार को अगर आवश्यकता महसूस होती है तो उसका यूज करते हैं। आम आदमी के भी कोई जमीन को अगर जरूरत होती है तो मुआवजे के दे कर कर के उस जमीन का उपयोग सरकार देश के हित में या अन्य जो है सार्वजनिक कार्यों के लिए उसका उपयोग करने का काम करती है।
आते हैं आरजू जी। जी। एक शब्द में कहें तो अधिग्रहण करती है।
waqf board सार्वजनिक संस्था है, एक समुदाय का ही है, लेकिन उस पर जो है से यह हक और अधिकार सरकार का बनता है।
जी। हम्म।
अब तक जो है से नहीं रहा था, इसलिए कि जिन सरकारों ने वोट के लिए केवल एक वर्ग को खास कर करके उसको संतुष्ट करके रखने का काम किया,
हम्म।
जैसे भारतीय जनता पार्टी ने, जैसे भारतीय जनता पार्टी ने
उनको लगता था कि वोट मेरा बिगड़ जाएगा अगर इसमें कोई
आरजू जी पहले सुन लेते हैं।
लाखों की जमीन घंटों में करोड़ों की बेची,
छेड़छाड़ करेंगे, उन संपत्तियों को अगर जो है सरकार की संपत्ति
आरजू जी सुन लेते हैं पहले। नहीं
जैसे जैसे
बताने का
नहीं आरजू जी,
अयोध्या में लाखों की जमीन घंटों में करोड़ों में बेची,
काम करेंगे तो इससे जो है इससे
आरजू जी सुन
जैसे
नुकसान हमारे वोट को
लेते हैं ना बात।
जैसे देश के मंदिरों का सोना चोरी हो रहा है,
होगा। हम वोट की चिंता नहीं करते हैं, हम देश की
आरजू जी कोई सोना कहीं चोरी नहीं हो
लगातार सोना चोरी हो रहा
चिंता करते हैं।
रहा है। आरजू जी,
है, उसी तरीके से,
इसलिए हम देश
आरजू जी
उसी तरीके से।
के हित में अगर जो है जरूरत पड़ेगी जो भी संशोधन करने का, जो भी कुछ परिवर्तन करने का, उस काम को हम करते रहे।
नहीं नहीं गलत बात है। हम्म
हमारी सरकार जो आपत्ति लग रहा है कि भाई जो है अल्पसंख्यक विरोधी, आप बता दीजिए कि जितनी योजनाएं केंद्र सरकार की या राज्य सरकार की बनी है उसमें अल्पसंख्यकों को क्या अलग करके के योजनाओं को बनी है?
हम्म नहीं नहीं बिल्कुल प्रेम रंजन जी आप अपनी जगह पर ठीक हैं। उससे एक एक सवाल उसी से संबंध बिल्कुल नहीं किया जाना चाहिए।
हमारा तो सबका साथ सबका विकास का नारा है।
हम भी यही सवाल खड़े कर रहे हैं कि क्या किसी को अलग से व्यवस्था बहाल की जाए।
हम जो योजनाएं बनाते हैं उसका लाभ जो है सबके लिए देने का काम करते हैं।
ठीक है प्रेम रंजन जी
तो अगर waqf board की भी संपत्ति है
दीपक जी, दीपक
जी आर
वो सबके
जी,
आरजू, आरजू जी आपको पूरा मौका देंगे,
हित के लिए, उस समुदाय के जिस समुदाय के लिए है
दीपक जी, इनका मुझे जवाब देने दिया जाए।
बिल्कुल पूरा मौका देंगे आरजू जी, रुकिए
उन सभी समुदाय के सभी लोगों के लिए, उनके अगर हित के लिए कोई काम अगर सरकार करती
अरे
जी।
है और वो ले रही
मुसलमानों को एक टिकट नहीं देते
नहीं नहीं आरजू
है तो
हैं आप,
जी एक सेकंड रुकिए ना।
निश्चित रूप से जो है
आरजू जी,
मुसलमानों को एक टिकट नहीं देते हैं
उसका उपयोग समाज।
आरजू जी नहीं नहीं आप रुकिए ना, आरजू जी रुकिए,
बिहार में या देश में और बात करते हैं सबका साथ सबका विकास, सबका साथ सबका विकास,
आप वोट क्यों नहीं देते हैं? आप वोट क्यों नहीं देते हैं?
आरजू जी,
अरे वोट तो दीजिए।
जबरदस्ती है क्या?
मुसलमानों को हमने जो है सब कुछ करने का काम
प्रेम रंजन जी, प्रेम रंजन जी नहीं नहीं
अरे लिंचिंग किया
किया, हमने
छोटा सा सवाल।
मुसलमानों का, मुसलमानों का आपने लिंचिंग किया,
हर जो है योजनाओं में शामिल करने का काम किया, फिर
आरजू जी,
दाढ़ी देख के टोपी देख के आपने गोली मारी।
भी आप वोट नहीं देते। अरे वोट तो दीजिए, मुसलमान लोग जो है bjp को।
आरजू जी चलिए ठीक है।
हम जो ऐसे
आप अच्छे से,
आरजू जी, नहीं नहीं
मुसलमान विरोधी नहीं है।
आप अच्छे से गहन गहन जांच करवाइए कि
आरजू जी देखिए मुद्दे से भटक
आप दीजिए वोट।
देश का मुसलमान किस स्टेट में bjp को किस स्टेट में नोट नहीं देता है।
कर बयान ना देना। आरजू जी एक सेकेंड, आरजू जी, प्रेम रंजन जी ठीक है,
इसलिए जिन लोगों ने मुसलमानों को डरा करके रखा है कि अगर जो ऐसे भारतीय जनता पार्टी आएगी तो इन मुसलमानों को बाहर कर देगी, इन मुसलमानों का नुकसान करेगी, इन मुसलमानों को
जिस तरह से आप बहुसंख्यकों को, जिस तरह से आप देश के बहुसंख्यकों
चलिए ठीक है।
देश से हटा
को डरा रहे हैं,
प्रेम रंजन जी मुद्दे
देगी। क्या
जिस तरह से आप
से हम भटक रहे हैं, आरजू जी मुद्दे से हम भटक रहे हैं, ठीक है।
बताइए, दस साल से हमारी सरकार है, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री है, क्या मुसलमानों के साथ कोई नुकसान हुआ है?
प्रेम रंजन जी एक सेकंड रुक जाइए, नहीं नहीं
किसी प्रकार का कोई जो है भेदभाव हुआ है?
चलिए ये तो कह रहे हैं ना, इनका आरोप है, ठीक है।
हम सारी योजनाओं में जो है उनको शामिल करने का काम
प्रेम रंजन जी आरोप पर आवेशित होने की आवश्यकता नहीं है, हम हेमराज जी से जान लेते हैं। हेमराज जी, जब केंद्र में आपके सहयोगी कुछ बेहतर उस दिशा में, जैसा उनका दावा है कि वो समाज के हित में कुछ महत्वपूर्ण फैसला लेने के प्रयास में है, तो उस प्रयास के परिणाम के लिए भी इंतजार क्यों नहीं कर रहे हैं? आप अलग से क्यों पहल कर रहे हैं? वक्फ को लेकर ये क्यों छेड़छाड़ कर रहे हैं?
देखिए, जेपीसी में वक्फ waqf bill जो है लाया गया और उसमें ले जाने का मकसद है कि जिन लोगों को आपत्ति है वो लोग अपना आपत्ति दर्ज कराएंगे और सब लोगों की बातें सुनी जाएगी और सर्वसम्मति से एक निर्णय लिया जाएगा, जो देश में शांति सद्भाव भी कायम रहे, भाईचारा भी कायम रहे और देश हित में काम हो और ज़रूरतमंद लोगों को, गरीबों के लिए, यतीमों के लिए भी काम हो।
हम्म जी बिल्कुल, हम्म हम्म
लेकिन मेरा एक सवाल है कि अभी आरजेडी के प्रवक्ता बोल रहे थे, हम एक सवाल खड़ा करना चाहते हैं।
हम्म
आज़ादी के बाद से और 2005 तक कांग्रेस रही शासन में और आरजेडी का शासन रहा।
हम्म
हम ये पूछना चाहते हैं कि अल्पसंख्यकों के लिए कांग्रेस ने और आरजेडी ने कौन-कौन से कदम उठाए जो उनके जीवन दशा में सुधार हो सके, उनके शिक्षा स्तर में सुधार हो सके, उनके लिए नए रोजगार के अवसर पैदा किए जा सके।
हम्म हम्म नहीं नहीं यही तो ये कह रहे हैं ना हेमराज जी, हेमराज जी सवाल मेरा यही है, आरोप इनका यही है
लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। ऐसा तब होता है जब 2005 में एनडीए की सरकार बनती है और नीतीश जी माननीय मुख्यमंत्री बनते हैं बिहार के, तो उन्होंने कई कल्याणकारी योजनाओं को लागू करने का काम किया, जिसका रिजल्ट जमीन पर दिखने लगा।
जी। हम्म हम्म हेमराज जी यही तो इनका आरोप है ना। नहीं नहीं आप इनके सवाल का जवाब में इनसे सवाल क्यों पूछ रहे हैं? आप जवाब दीजिए ना
पहले इन लोगों के शासनकाल में सांप्रदायिक दंगे हुआ करते थे, मुसलमानों को डरा करके सिर्फ वोट लेने का काम होता था।
हेमराज जी। चलिए यही तो कह रहे हैं ना
वक्त पे आइए, वक्त पे आइए,
और, और सांप्रदायिक दंगों में
हेमराज जी,
वक्त पे आ
हम्म
अब भागलपुर के दंगा भूल गए।
जाइए, वक्फ पे आ जाइए,
हेमराज जी,
भागलपुर के दंगों में कामेश्वर यादव मुख्य आरोपी थे,
आप वक्फ पे आ जाइए।
हेमराज जी अब दंगों का दौर खत्म हुआ ना, नीतीश कुमार ने
उसको लालू जी ने बचाने का काम किया था।
उसको चुनाव लड़वाए थे कामेश्वर यादव को।
दंगों का दौर खत्म किया है, इसका दावा करते हैं बिल्कुल, लेकिन आरजू जी का आरोप यही है कि इस पूरे प्रयास में साजिश इन्हें दिख रही है कि एक साजिश की बू आ रही है, जमीन हड़पने का ये नया पैतरा है सरकार का।
ठीक है, एक, एक मिनट, जो इनका सवाल है कि ये आरोप लगा रहे हैं कि जमीन हड़पने का, तो मैं पूछना चाहता हूं कि आखिर waqf board का निर्माण क्यों किया गया?
आ रहे हैं आरजू जी आपके पास भी, चलते चलते एक प्रतिक्रिया आपकी भी लेंगे। हम्म हम्म
उन यतीम बच्चों के लिए, उन गरीब बच्चों के लिए,
इसका जवाब देने दीजिए दीपक जी हमको।
हम्म।
उन निसहाय व्यक्तियों के लिए, उनके जीवन स्तर में सुधार के लिए, उनके तरक्की के लिए, उनके रोज़गार के लिए।
बिल्कुल एकदम सरकार यही कह रही है, सरकार के मंत्री यही कह रहे हैं।
लेकिन उसका मकसद नहीं है। मगर नीतीश कुमार जी अगर madarsa का निर्माण की बात अगर कर रहे हैं, चूँकि नीतीश कुमार जी ने तो कई कल्याणकारी योजनाओं को चलाया है जिसका रिजल्ट आज मिल रहा है,
हम्म। हम्म। हम्म।
दीपक जी मुझे इनका जवाब
और नीतीश कुमार जी
आएँगे आरज़ू जी,
देने दीजिए।
चाहते हैं कि उन गरीब बच्चों को, कमजोर बच्चों को, यतीम बच्चों को और सबके लिए एक अच्छा काम हो, शिक्षा स्तर में सुधार हो, उनको रोजगार के लिए नए अवसर पैदा हो, इस ख्याल से अगर कर रहे हैं तो इनको राजनीति उस पर लग रहा है।
बिल्कुल आएँगे, सुन लेते हैं इनकी बात। हम्म। बिल्कुल, जब कुछ सरकार ऐसा कर रही है तो साजिश की बू क्यों आ रही है आरज़ू जी?
ये राजनीति कर रहे हैं, हम विकास की बात कर रहे हैं, हम उत्थान की बात कर रहे हैं, हम तरक्की की बात कर रहे हैं और ये राजनीति की बात कर रहे हैं।
चलिए हम जवाब ले लेते हैं और ये साजिश की बात कर रहे हैं, जवाब ले लेते हैं। बिल्कुल, राजनीति क्यों, साजिश की बू क्यों आ रही है आरज़ू जी? ये समाज के लिए कुछ बेहतर करने का प्रयास कर रहे हैं तो चलिए
मैंने बड़े आराम से सुना है दीपक जी, अब मुझे भी, मैं दोनों प्रवक्ताओं से मेरी ये आग्रह है, निवेदन है कि ये भी सुने।
अपनी बात आरज़ू जी, समय कम है, थोड़ा जल्दी करें।
देखिए, ये इनसे ये पूछिए कि waqf board कब से चल रहा है और waqf board में राज्य सरकार का और केंद्र सरकार का दखल होता है कि नहीं।
हम्म।
राज्य सरकार ही चेयरमैन उसमें चिन्हित करती है और राज्य सरकार के बिना हस्तक्षेप के कोई waqf board का चेयरमैन नहीं बनता है। waqf board किसी भी स्टेट में है तो वो सेंट्रल और सेंट्रल गवर्नमेंट से भी ऑर्गेनाइज है और उसका रेवेन्यू जाता है बाकायदा। इतना हस्तक्षेप है। और ये जो बोलते हैं ना कि waqf board जिसके ऊपर हाथ रख दे वो जमीनें उसकी हो जाए, मैं आपके टीवी पे खुला चैलेंज देता हूं कि इस देश में संवैधानिक प्रक्रिया है और न्यायालय से बड़ा कोई भी, कोई भी बोर्ड नहीं है, कोई भी बोर्ड नहीं है।
ऐसे कई केस न्यायालय में चल रहे हैं आरज़ू जी।
और ये जो परसेप्शन फैला रहे हैं, मेरे कहने का मतलब ये है कि ये परसेप्शन फैला रहे हैं waqf board की जमीनें और उसका चेयरमैन खुद बिहार सरकार के लोग जो है वो चयनित करते हैं और चेयरमैन बनाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सबसे बड़ा पहले तो इनका परसेप्शन है। और जिस तरीके से इन्होंने अपने रेलवे में अडानी जी को घुसाया, अंबानी जी को घुसाया, सेना की जमीनों में घुसाया, उसी तरह से अब जानते हैं एक चीज और मैं बता दूं, waqf board की जमानी पे जमीन पर महाराष्ट्र में waqf board ट्राइब्यूनल ने अंबानी जी को नोटिस भेजा है कि उनका जो चमचमाता हुआ आलीशान घर है वो waqf board की जमीन पे है। अपने दोस्त को, अपने दोस्त को बचाने के लिए आनन फानन में मोदी सरकार ने यह किया, आनन फानन में इन्होंने यह किया अपने दोस्तों को बचाने के लिए।
यही दिलचस्प बात है, यही दिलचस्प बात है आरज़ू जी, यही दिलचस्प बात है। आप, आप दूसरी तरफ से जो देख रहे हैं ना, वो सामने से देखने का हवाला दे रहे हैं।
जी,
अंबानी की जिस जमीन पर waqf board का दावा है, यही दावा कई और लोगों की जमीन और कई और लोगों की संपत्तियों पर भी है और इससे संबंधित कई केस कोर्ट में चल रहा है और इसी में सुधार की संभावना तलाशते हुए केंद्र सरकार ने संशोधन का बिल लाया है जो फिलहाल जेपीसी के साथ है।
अपने फेस, अपने अपने फेस को सेव करने के लिए इन्होंने जेपीसी में डाला है, क्योंकि कुछ होने वाला नहीं जेपीसी में भी।
चलिए, वक्त का अभाव है, किसका चेहरा बचाओ और जा रहा है, किसका चेहरा उजागर होगा, समय सब तय करेगा और फिलहाल समय हमारे पास नहीं है। जनता स्थिति स्पष्ट करेगी, संसद में जनता के प्रतिनिधि स्थिति स्पष्ट करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद प्रेम रंजन पटेल जी, हेमराज राम जी और आरजू खान जी अपना समय देने के लिए, इस चर्चा में शामिल होने के लिए। मुद्दा जटिल है, विवादास्पद है और इस मुद्दे पर सरकार ने कुछ कोशिश की है, ये हवाला देते हुए कि जिनकी जमीन है उन समाज के वंचितों के लिए कुछ बेहतर हो जाए तो वो जमीन का सदुपयोग क्यों ना कर लें, लेकिन इस पर आपत्ति भी उठ रही है। मामला सियासी है या समाज हित में है, समय तय करेगा, जनता तय करेगी। अगले एपिसोड में एक और सवाल के साथ हम फिर मौजूद रहेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए kashish news.